तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। और इस वीडियो में हम आपको छः माइक्रो कैप छोटी कंपनियों के शेयर आपको बताने वाले हैं। और इसमें हमने वही कंपनियां रखी हैं जो लगातार प्रॉफिट कर रही हैं, साथ ही साथ अच्छा आरओई है जिनका लगातार 15% से ऊपर बना हुआ है और अच्छी प्रमोटर होल्डिंग है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है ये सारी कंपनियां। तो ऐसी ही कुछ माइक्रो कैप कंपनियां हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से यार 5000 करा दीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको हमेशा मिलती रहती हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं हमारा पहला स्टॉक। तो हमारी जो पहली कंपनी है, देखिए नाम है मनाली पेट्रोकेमिकल लिमिटेड। पिछहत्तर पॉइंट नब्बे रुपये का इसका करंट प्राइस है और 4.35% की इसमें एक नेगेटिविटी हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने मिली, क्योंकि पूरा Share market ही डाउन था, बहुत तगड़ा डाउन था, आपने देखा ही था, हर शेयर नीचे रहा, तो ये भी उसमें ही नीचे की साइड रहा। और पेट्रोकेमिकल में ये हमारी कंपनी कामकाज करते हुए हमें दिखती है। सिर्फ 1305 करोड़ का छोटा सा मार्केट कैप कंपनी का, पी है बहुत सस्ता है 5.63 पर, सत्तावन की बुक वैल्यू है, तो बुक वैल्यू से थोड़ा ही ऊपर ट्रेड कर रहा है। और आर ओ इसका देखेंगे तो 47% का है, आर ओ सी है 63% का, तो बहुत अच्छा R O E R O C company दे रही है। डिविडेंड भी कंपनी देती है लगभग सवा तीन परसेंट का। फेस वैल्यू है 5 की, तो इन फ्यूचर हमें इसमें स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। कंपनी का कॉन्ज और प्रोज देखें तो कॉन्ज में कुछ भी नहीं है, बल्कि प्रोज इसका भरा पड़ा है। देखिए ऑलमोस्ट डेफ्ट फ्री है और डिविडेंड भी कंपनी देती है। 5 साल का सी ए जी आर अगर देखें तो 54% से बढ़ा हुआ है। 3 साल से आर ओ ई भी 35% का है। एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट भी कंपनी देती है लगभग साढ़े उन्नीस परसेंट का। डेबिटर डेज भी इसने अपने कम किए हैं और अपना जो वर्किंग कैपिटल है उसको भी इसने कम किया है। अगर इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो लगभग 45% प्रमोटर्स के पास है, लगभग सवा दो परसेंट एफ I I और डी I I के पास छोटी सी हिस्सेदारी जीरो पॉइंट जीरो थ्री की और लगभग 53% है पब्लिक के पास। दूसरी जो हमारी कंपनी है अजंता सोया लिमिटेड, और सिर्फ चौंतीस रुपये का करंट प्राइस है। इसमें भी एक पाँच परसेंट के लगभग पौने पाँच परसेंट की एक डाउन साइड हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने मिली, जो कि सभी शेयर में देखने को मिली है। और देखिए कंपनी जो है वनस्पति तेल जो है आता है इसका, और साथ ही साथ कुकिंग ऑयल और भी मतलब बिस्किट वगैरह बेकरी वगैरह में भी काम करती हुई हमें कंपनी दिखती है। मतलब एफ एम सी जी की ये छोटी सी कंपनी है। मार्केट कैप है सिर्फ 274 करोड़ का, करंट प्राइस 34 का और पी है 15, बुक वैल्यू है 15 की। अगर आर ओ ई और आर ओ सी देखें तो अच्छा है, 40% से ऊपर दोनों ही बने हुए हैं। फेस वैल्यू है 2 की।
और देखिए, अगर देखें कॉन्ज और प्रोज तो कॉन्ज में कुछ भी नहीं है, बस ये लिखा हुआ है कि डिविडेंड कंपनी नहीं देती है, तो वो कंपनी की बात है कि दे ना दे, वो तो इसकी इच्छा है। और देखिए यहाँ प्रोज में कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है और 45% का सी ए जी आर पिछले पाँच सालों से दे रही है और लगभग 35% का आर ओ ई भी कंपनी ने बना रखा है पिछले तीन सालों से। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर्स के पास लगभग छियालीस पॉइंट तिरसठ और पब्लिक के पास है तिरपन पॉइंट छत्तीस। तो देखिए अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में तो हम इन शेयर के बारे में नहीं बताएंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अगर आप कहेंगे तो डिटेल वीडियो इन पर सब पर बना दी जाएगी, सारे ही जितने भी स्टॉक इसमें छः बताए गए हैं सब पर। लेकिन अभी अगर हम डिटेल वीडियो बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी ये छः शेयर में, तो इसलिए बस मोटी-मोटी चीज़ अभी इसमें बता रहे हैं आपको। तो इस लिस्ट की हम अपनी तीसरी कंपनी देख लेते हैं। कंपनी का नाम है मिष्ठान फूड लिमिटेड और आठ रुपये पचासी पैसे का करंट प्राइस है। और जहां देखिए निफ्टी तीन परसेंट से ज़्यादा गिरा हुआ था, सारे शेयर चार से पाँच परसेंट गिरे हुए, वो यहाँ पर ये सिर्फ डेढ़ परसेंट ही गिरा है। और ये जो है प्रीमियम बासमती राइस में कामकाज करते हुए हमें दिखती है कंपनी। और अभी इसमें जो इसके प्रमोटर हैं वो अपनी होल्डिंग को बढ़ाते जा रहे हैं, जैसे ही थोड़ा सा रेट डाउन आता है वो ख़रीद लेते हैं। तो बहुत अच्छी ये बात है। आठ सौ पिचासी करोड़ का मार्केट कैप, आठ रुपये पिचासी पैसे करंट प्राइस है, एक रुपये तेईस पैसे की बुक वैल्यू है, पी भी सस्ता है बीस का, R O E R O C देखिए हमेशा पैंतीस परसेंट से ऊपर बनी हुई है, बल्कि छत्तीस परसेंट से ऊपर। अगर इसके भी हम कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो आप कॉन्ज में देखेंगे कि सिर्फ एक कॉन्ज है कि ये बुक वैल्यू से अपना लगभग सात गुना ऊपर ट्रेड कर रही है। लेकिन अगर प्रोज में देखिए आप तो इसने जो अपना कर्ज है उसे कम किया है, एक गुड क्वार्टर कंपनी देने वाली है, अस्सी परसेंट का सी ए जी आर पिछले पाँच सालों से है और अट्ठावन परसेंट का हेल्थी डिविडेंड भी इसने पे आउट बना रखा है, तो डिविडेंड भी कंपनी अच्छा देती है। अगर देखिए इसकी हम बात करें सेल्स ग्रोथ की तो सैंतालीस परसेंट से बढ़ रही है और प्रॉफिट ग्रोथ तीन परसेंट से, सॉरी, तीन सौ दस परसेंट से बढ़ रहा है। इक्विटी पर रिटर्न जो दिया है वो दिया है सैंतीस परसेंट। बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो लगभग उनचास पॉइंट अट्ठाईस प्रमोटर्स के पास और पब्लिक के पास है पचास पॉइंट बहत्तर परसेंट की हिस्सेदारी। एक शानदार promoter holding share holding pattern हमें दिखता है। इस लिस्ट की हमारी चौथी जो कंपनी है उसका नाम है एल टी फूड्स लिमिटेड। एक सौ सात का करंट प्राइस, कल इसमें छः परसेंट की गिरावट दे-, हमें देखने को मिली। इसके जो प्रोडक्ट हैं आपने देखे होंगे, बासमती राइस है जो कि दावत के नाम से बिकता है, रॉयल के नाम से बिकता है, तो बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट इसके हैं। और साथ ही साथ देखिए ऑर्गेनिक फूड्स में भी ये कामकाज करते हुए हमें दिखती है, तो सारा का सारा इसका काम ऑर्गेनिक है, बहुत अच्छा कामकाज करती है। और इसका जो मार्केट है वो है देखिए मार्केट है यूएस में और यूरोप में ज़्यादा है, तो ये मार्केट बहुत अच्छा है कंपनी का, विदेशों में है।
अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें तो सिर्फ 3422 करोड़ का, 107 का करंट प्राइस और 136 हाई था, अट्ठावन इसका लो था। छोटा सा डिविडेंड भी कंपनी देती है, लगभग एक परसेंट, अड़सठ की बुक वैल्यू, दस का पी है, सस्ता मिल रहा है और आर ओ ई और आर ओ सी है पंद्रह परसेंट से ऊपर दोनों। बात कर लेते हैं कंपाउंड सेल्स ग्रोथ की कंपनी की, तो उनतीस परसेंट से बढ़ी है। और अगर हम पिछले तीस सालों से देखें, तीन सालों से, तो बत्तीस परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ रही है। सी ए जी आर रहा है सेवेंटी थ्री परसेंट से बढ़ा है। बहुत शानदार कंपनी में हमें ग्रोथ देखने को मिली है। बात करें अगर देखिए इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप नीचे देखेंगे छप्पन परसेंट छप्पन परसेंट प्रोमोटर्स के पास है, चार परसेंट एफ I I के पास, डी I I के पास लगभग सवा तीन परसेंट और पब्लिक के पास है लगभग लगभग छत्तीस परसेंट की होल्डिंग। आज का हमारा जो पांचवा शेयर है उसका नाम है फिलाटेक्स इंडिया लिमिटेड, तिरासी रुपये का करंट प्राइस और इसमें कल बहुत तकड़ी गिरावट दस परसेंट की हमें देखने मिली। और ये जो है हमारा टेक्सटाइल से जुड़ी हुई कंपनी है, यहाँ आप देख सकते हैं टेक्सटाइल्स में है और सिंथेटिक यार्न में ये कंपनी है हमारी। अगर इसका हम मार्केट कैप देखें अट्ठारह सौ इक्यासी करोड़ का है मात्र। बात करें इसके करंट प्राइस की तिरासी का, पी बहुत सस्ता है और बुक वैल्यू है सैंतालीस की। छोटा सा डिविडेंड भी हमें कंपनी देती है, फेस वैल्यू दो की है। आर ओ ई और आर ओ सी दोनों ही देखिए बत्तीस परसेंट से ऊपर बने हुए हैं। बात करें अगर हम कॉन्ज और प्रोज की इस कंपनी की, तो कॉन्ज में कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन देखिए कंपनी डेप्ट फ्री है एक तरह से और रिड्यूस कर रही है अपनी डेप्ट को ये। साथ ही साथ एक गुड क्वार्टर की इसकी एक्सपेक्टेशन की जा सकती है और पाँच साल का जो इसका सी ए जी आर है, प्रॉफिट ग्रोथ है, वो सैंतालीस परसेंट से बढ़ रही है और जो इक्विटी पर रिटर्न मिल रहा है वो मिल रहा है हमें सत्ताईस पॉइंट छः परसेंट का। साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ हमारी बढ़ी है इक्कीस पॉइंट दो परसेंट से, तो बहुत ही तगड़ा एक हमें कंपनी ग्रोथ करते हुए दिख रही है। कंपनी के पास एक हज़ार तैंतीस करोड़ के रिजर्व भी हैं और तीन सौ तिहत्तर करोड़ का एक छोटा सा कर्जा है, बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है ये। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका हम देखें तो आप देखेंगे कि शेयर होल्डिंग जो कभी साठ परसेंट हुआ करती थी, उनसठ परसेंट होती थी, वो अब है लगभग लगभग पैंसठ परसेंट। और एफ I I देखिए जो बिल्कुल नील थे वो six point three seven percent इसमें आ चुके हैं अब, और पब्लिक के पास रहा है बस अट्ठाईस पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट का स्टेक। तो हम देख लेते हैं अब लास्ट और छठा स्टॉक जिसका नाम है साकसॉफ्ट लिमिटेड, एक सौ छः का करंट प्राइस। और ये आपको जो दिखेगी यूके और यूएसए में कामकाज करते हुए ये कंपनी दिखती है हमें। यहाँ की कंपनियों को ये हम जो है हमारी कंपनी ये इंटेलिजेंस और इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सोल्यूशन प्रदान करती है।
सिर्फ 1122 करोड़ की कंपनी, 106 का करंट प्राइस, पी 16 का, 32 की बुक वैल्यू है। आरओई और ROCE दोनों ही 20 से ऊपर और डिविडेंड भी कंपनी देती है एक छोटा सा 0.57% का। इस कंपनी के अगर कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो देखिए पिछले तीन सालों में लगभग लगभग पाँच परसेंट, लगभग पौने पाँच परसेंट जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने अपनी होल्डिंग को सेल किया है, कम किया है। और अगर प्रोज की बात करें तो ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है ये कंपनी, इसने अपने डेप्ट को लगभग ख़त्म कर दिया है और एक अच्छा गुड क्वार्टर की इससे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ पाँच साल का सी ए जी आर है उनतीस पॉइंट नाइन परसेंट का। बात करें अगर इसकी सेल्स ग्रोथ की तो चालीस परसेंट से बढ़ी है, छब्बीस परसेंट से इसने जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बढ़ा है। और देखिए पिछले तीन सालों से तिहत्तर परसेंट का सी ए जी आर कंपनी दे रही है और बाईस परसेंट तक का ये हमें आर ओ ई प्रदान कर रही है। अगर बात करें इसके रिजर्व की तो रिजर्व हैं इसके पास तीन सौ छत्तीस करोड़ के और उन्नीस करोड़ का कर्जा, छोटा सा कर्जा है एक कंपनी के पास, तो बहुत बड़ी बात यह है नहीं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो बहुत शानदार देखिए दिखता है इसमें। यहाँ पर आप देखेंगे आप अड़सठ परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर्स के पास है, लगभग चार percent D I sorry F I I के पास और डी I I के पास zero point two eight percent है, पब्लिक के पास बाईस परसेंट है और अदर में आप देखें तो पाँच परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी अदर्स के पास है। तो दोस्तों ये कुछ छः शेयर थे, छोटी कंपनियां हैं, सभी माइक्रो कैप कंपनियां हैं, इन्हें आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, लेकिन इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर बात है, कोई इसमें सलाह ऐसी नहीं है हमारी। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने एनालिसिस ज़रूर कर लें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।